हेलो नमस्ते मैं हूँ दिपांकर और आप देख रहे हैं दीपाड़ बाइ दिपांकर पिछले वीडियो पे इतना अचा रिस्पांस देने के लिए आप सबको बहुत बहुत शुक्रिया और गीववे कॉंटेस्ट पे जिन्होंने पाटिस्पेट किया था आप सबको कॉंग् और गीववे वीडियो के गिनट्स मैं वीडियो के आगे डिस्क्लोस करूँगा वीडियो को एंटर जरूर देखें आज मैं फिर से संफांसी स्कूल हर्मू पे हूँ स्कूल बिल्डिंग के एंटरेंस पे एक फ्लावर वास है जिसे मुझे आज पेंट करना है एंटर रिली कलर यूज कर रहा हूं किनेक पे मैं रेक्टांगुलर शेप्स ट्रॉ कर रहा हूं रैन्नम कलर्स के साथ और आगे बॉडि पे बहुत सरे पैटन्स और शेप्स टालूंगा जो कि आप आगे देख सकते हैं रेक्टांगुलर शेप में कलर करने से वो एफेक्ट नहीं आया जो मैं चाह रहा था इसलिए मैंने ब्लैक कलर से उसे आउटलाइनिंग कर दिया ब्लैक आउटलाइनिंग का रिजल्ट आप यहां पर देख सकते हैं कैसे एक छोटा से मानूट सा डिटेल आपके पेंटिंग पे बहुत सारा डेफिनेशन आट कर देता है बॉड़ी अभी पेंट रेडी नहीं है इसलिए मैं इसे वाइट कलर करके ओवरनाइट सुखने के लिए रख दूगा ताकि इसके उपर मैं कल पेंट कर सको जब मैं पेंट कर रहा था तो हमारे फिजिक सर्थ समित्पा मेरे हल्प के लिए आये थे मैंने ये वास तीन दिन में कम्प्लीट किया है तो ये फर्स्टे हो गया कम्प्लीट आज मैं जितने जादा हो सके उतना वर्क कर दूगा ताकि लास्टे पे मैं जल्ली से फिनिश करके अपना वर्क फादर को दिखा सको मेरे माइन में जो शेप्स और पाटन्स आ रहे थे मैं इसे ड्रॉ कर रहा था और देख रहा था कि ये अच्छा लग रहा है कि नहीं गीववे की विनर्स मैं वीडियो के आगे डिस्क्लोज करूँगा इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें ये था डे टू का वर्क और मैं डे थ्री में ये पॉट कंप्लीट कर दूँगा डे थ्री आज ये वास पेंडिंग का लास्टे है आज ये वास कंप्लीट हो जाएगा और आप देखी सकते हैं ये रिजल्ट थोड़ी ही देर में था कि ठूब में मैंने जो ये पटर्य डौक या था इससे मैं सैडिसफाइड ने था इस यि बेहने इसे पूरा ही रोत कलर कर दिया है और एंड पे मैंने इस पे फैक बिख voltar まず है जो कि आप एंड पे देख सकता है झाल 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 झाल